नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel study with ALISH ALEX पर। और आप जानते हैं हम अपने चैनल के माध्यम से RO ARO की तैयारी करा रहे हैं और हमारा उद्देश्य है आपको कम से कम समय में बेहतर कंटेंट उपलब्ध कराना। और इसी कड़ी में आगे जुड़ते हुए आज का हमारा एक और वीडियो हो जाएगा और ये हो जाता है स्पेशल वीडियो उत्तर प्रदेश बजट से संबंधित। बजट के आपके आप स्टूडेंट हैं, आप जानते हैं बजट से आपके कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपकी परीक्षा में और कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है बजट का पार्ट आपकी परीक्षा की दृष्टि से। तो चलिए, समय हमारे पास बहुत कम है और समय न गंवाते हुए हम शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो उत्तर प्रदेश के बजट से संबंधित। और बजट के आपको जो भी आपका बजट से संबंधित है वो सब क्वेश्चन जो है हम आपको कराने वाले हैं इसी वीडियो में। तो चलिए शुरू कर लेते हैं उत्तर प्रदेश का बजट 23-24 का क्या हो जाता है। और यहाँ हम बात करेंगे पहले क्वेश्चन के बारे में। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, फरवरी 2023 में प्रस्तुत उत्तर प्रदेश बजट तेईस दो हज़ार तेईस चौबीस का आकार कितना है। बजट का आकार आपसे पूछ लिया गया है और बजट का आकार ये वो क्वेश्चन है जो बार-बार आपकी छोटी से लेकर बड़ी परीक्षाओं तक भी पूछा जाता है। बजट का आकार ये पिछली कई परीक्षाओं में भी पूछा गया है। जितनी भी आपकी परीक्षाएं होती हैं उसमें बजट का आकार जो है मोस्टली पूछा जाता है। तो चलिए देख लेते हैं उत्तर प्रदेश के बजट का आकार कितना है। तो ये हो जाएगा सिक्स पॉइंट नब्बे लाख करोड़। ये सिक्स पॉइंट नब्बे लाख करोड़ ये आपकी जो है राउंड फिगर दी गई है। इसका जो हम डिटेल की बात करेंगे तो वो हम आपको दिखा देते हैं। फिलहाल इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाता है बी। बात करेंगे इससे बनने वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, क्या-क्या इससे संबंधित हो जाता है और क्या-क्या क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं वो भी हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 का ये आकार कितना हो जाता है, ये हम आपको बता चुके हैं। बजट पेश किया गया था, ये डेट आपको याद रखनी है, डेट से भी आपके जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और आप एक अधिकारी लेवल की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें जो है डेट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। कब पेश किया गया था बजट, ये 22 फरवरी 2023 को पेश किया जाता है। बजट पेश करता कौन हो जाते हैं, इनका नाम भी आपसे पूछ लिया जाता है। प्रदेश के वित्त मंत्री हो जाते हैं सुरेश खन्ना जी, उनके द्वारा 22 फरवरी 2023 को 2023-24 का बजट पेश किया जाता है। बजट के आकार से आपका क्वेश्चन पूछा जाता है। ये सारी चीज़ें वो हैं जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती हैं और यहाँ से जो है आपको क्वेश्चन हर बार देखने को मिलता है। तो बजट का आकार की बात करेंगे, जो एक्चुअल जो आपका हो जाता है ये हो जाएगा आपका छः लाख नब्बे हज़ार दो सौ बयालीस पॉइंट तैंतालीस करोड़ रुपए। ठीक है, ये बयालीस पॉइंट तैंतालीस करोड़ रुपए यही जो है आप इस तरह से जो है इसको याद रख सकते हैं, भूलने की आपको बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। ठीक है, छः लाख नब्बे हज़ार दो सौ बयालीस पॉइंट तैंतालीस करोड़ रुपए ये इसका हो जाता है आकार। ठीक है, और यहाँ जो है एक लाइन दी गई है, अब तक का सबसे बड़ा बजट भी ये हो जाता है।
और हर बार जो है बजट बढ़ता ही है, कम कभी नहीं होता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो हर बार जो है ये लाइन आपको बजट के सामने लिखी मिलेगी कि अब तक का सबसे बड़ा बजट, ठीक है, ये आपको याद रखना है। बात कर लेते हैं इसी से संबंधित, वर्ष 2022 में बजट का आकार कितना था? तो वर्ष 2022 की बात की गई है तो 2022 में हो जाता है 6.15 लाख करोड़ रुपए, ये 2022 के बजट का आकार हो जाता है। हालांकि आपसे 2022 का बजट नहीं पूछा जाएगा, लेकिन फिर भी आपको याद दिलाने के लिए लिख दिया गया है, ठीक है। आपको केवल याद रखना है 2023-24 का छः लाख नब्बे हज़ार दो सौ बयालीस पॉइंट तैंतालीस करोड़ रुपए। बात करेंगे राजस्व लेखे की, यहाँ से भी जो है क्वेश्चन आपके पूछ लिए जाते हैं। ये कितनी हो जाती है? पाँच लाख सत्तर हज़ार आठ सौ पैंसठ पॉइंट छियासठ करोड़ रुपए ये राजस्व लेखे की प्राप्तियाँ हो जाती है, जहाँ से हमारा राजस्व आता है। इसमें कर राजस्व कितना आता है? तो ये आपका हो जाता है चार लाख पैंतालीस हज़ार आठ सौ इकहत्तर पॉइंट उनसठ करोड़ रुपए, ये हो जाता है कर राजस्व। और करेत्तर राजस्व ये आपका हो जाता है एक लाख चौबीस हज़ार नौ सौ चौरानवे पॉइंट सात करोड़ रुपए, ये आपका करेत्तर राजस्व हो जाता है। इसके बाद बात करेंगे पूंजी लेखे की जो प्राप्तियां होती हैं, पूंजी लेखे से कितनी प्राप्तियां हो जाती हैं? तो एक लाख बारह हज़ार चार सौ सत्ताईस पॉइंट जीरो आठ करोड़ रुपए ये पूंजी लेखे से प्राप्तियां हो जाती हैं। ये आपको दिखाया गया है कि कहाँ कहाँ से जो है प्राप्तियां होती हैं और इसके बाद जो है कहाँ कहाँ पर उसको खर्च किया जाता है। इसके बाद कुल प्राप्तियों की बात करेंगे तो कुल प्राप्ति की जो हो जाती है वो छः लाख तिरासी हज़ार दो सौ बानवे पॉइंट चौहत्तर करोड़ रुपए हो जाती है कुल प्राप्तियां, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे जो आपका व्यय होगा, व्यय कहाँ कहाँ पर होगा? तो सबसे पहले राजस्व लेखे पर व्यय हो जाएगा आपका। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि राजस्व लेखे से जो है व्यय से भी आपके क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। पाँच लाख दो हज़ार तीन सौ चौवन पॉइंट एक करोड़ रुपए ब्याज अदायगी कितनी हो जाएगी इसमें? ब्याज अदायगी होगी बावन हज़ार सात सौ पचपन पॉइंट छप्पन करोड़ रुपए, ठीक है। इस तरह से जो है आप इसको याद रख सकते हैं। पूंजी लेखे पर व्यय हो जाएगा एक लाख सतासी हज़ार आठ सौ अट्ठासी पॉइंट बयालीस करोड़ रुपए, ये पूंजी लेखे पर व्यय हो जाता है। राजकोषीय घाटा ये जो है हर बार आपकी परीक्षाओं में पूछा जाता रहा है क्वेश्चन, ठीक है, और ये इसी तरह से पूछा जाएगा। वर्ष 2023-24 के बजट में राजकोषीय घाटे कितना है, राजकोषीय घाटा कितना है, ये आपसे पूछ लिया जाएगा। तो ये हो जाता है चौरासी हज़ार आठ सौ तिरासी पॉइंट सोलह करोड़ रुपए, ये राजकोषीय घाटा हो जाता है 2023-24 के बजट का। प्रारंभिक घाटा ये भी आपसे पूछ लिया जाएगा, बत्तीस हज़ार एक सौ सत्ताईस पॉइंट साठ करोड़ रुपए, ये आपका हो जाता है प्रारंभिक घाटा। सबसे इंपॉर्टेंट आपका हो जाता है जो आपका राजस्व लेखा हो जाता है, और एक आपका हो जाता है राजकोषीय घाटा। राजकोषीय घाटे की फिगर आपको याद रख लेनी है। और यहाँ हम बात करेंगे दूसरे क्वेश्चन के बारे में। दूसरा क्वेश्चन हमारा हो जाता है देश की जीडीपी में उत्तर प्रदेश का कितना योगदान हो जाता है। ये भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ से क्वेश्चन एज it is उठा के आपसे पूछ लिया जाएगा। देश की जीडीपी में उत्तर प्रदेश का योगदान कितना हो जाता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाता है आठ प्रतिशत से अधिक।
आठ प्रतिशत से अधिक हो जाएगा देश की जीडीपी में उत्तर प्रदेश का योगदान। बात करेंगे इससे भी बनने वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, और हमारे चैनल पर केवल इंपॉर्टेंट की बात होती है, बाकी की बात हम नहीं करते हैं। देश की जीडीपी में उत्तर प्रदेश का योगदान हो जाता है आठ प्रतिशत से अधिक, ठीक है, आठ प्रतिशत से अधिक। ये क्वेश्चन एज it is उठाकर आपसे पूछ लिया जाएगा। बजट में नई योजनाओं पर खर्च कितना होगा? जो नई योजनाएं बनती हैं सरकार के द्वारा उन पर खर्च किया जाएगा बत्तीस हज़ार सात सौ इक्कीस पॉइंट छियानवे करोड़ रुपए उन पर खर्च किए जाएंगे। सकल राज्य घरेलू उत्पाद यानी जीएसडीपी में अनुमानित वृद्धि कितनी हो जाती है, ये भी आपसे पूछ लिया जाएगा। तो ये आपकी हो जाती है उन्नीस प्रतिशत, उन्नीस प्रतिशत हो जाती है सकल राज्य घरेलू उत्पाद में वृद्धि। इसके बाद बात करेंगे राज्य वस्तु एवं सेवा कर तथा मूल्य संवर्धित कर से राजस्व संग्रह का लक्ष्य कितना रखा गया है, तो ये एक लाख पचास हजार करोड़ रुपए हो जाता है, ठीक है, एक लाख पचास हजार करोड़ रुपए हो जाता है मूल्य संवर्धित कर से राजस्व संग्रह का लक्ष्य। तीसरा क्वेश्चन हमारा क्या हो जाता है, एक जनपद एक मेडिकल कॉलेज किस राज्य सरकार की योजना है? ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये बजट का जो पार्ट है ये सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और इनसे एक दो क्वेश्चन आपको हर हाल में देखने को आपकी परीक्षा में मिल सकता है। बात की गई है एक जनपद एक मेडिकल कॉलेज के बारे में, तो ये किस राज्य की योजना हो जाती है, तो ये हो जाती है उत्तर प्रदेश की। ये योजना जो है उत्तर प्रदेश की हो जाती है। और बात करेंगे इससे बनने वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। एक जनपद एक मेडिकल कॉलेज उत्तर प्रदेश राज्य सरकार की योजना है। बजट 2023-24 में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रत्येक जिले में एक मेडिकल कॉलेज की स्थापना किए जाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस योजना के अंतर्गत प्रदेश के 45 जनपद मेडिकल कॉलेज से आच्छादित किए जा चुके हैं और 14 जनपद में मेडिकल कॉलेज निर्माणाधीन है और असेवित 16 जनपदों मेडिकल कॉलेज की स्थापना पीपीपी मॉडल पर की जा रही है। ये आपको याद रखना है, जो आपका पीपी मॉडल है, गवर्नमेंट जो है केवल इसी पर जो है काम कर रही है, ये आपको भी ध्यान रखने वाली बात हो जाती है, ठीक है। ये होता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना के अंतर्गत दुर्घटनावश मृत्यु या दिव्यांगता की दशा में अधिकतम कितनी धनराशि दिए जाने का प्रावधान किया गया है? मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना के बारे में बात की गई है, तो दुर्घटनावश मृत्यु या फिर दिव्यांगता की दशा में अधिकतम कितनी धनराशि दी जाएगी, ये आपसे पूछा गया है। तो ये हो जाता है पाँच लाख रुपए। पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे दुर्घटनावश मृत्यु में या फिर आपकी दिव्यांगता की दशा में। बात करेंगे इससे भी बनने वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में।
उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 में क्या कहा गया है? मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना के अंतर्गत प्रदत्त अधिकतम धनराशि पाँच लाख रुपए दिए जाने का प्रावधान किया गया है। ये हो जाती है पहली बात। इसके बाद बात करेंगे दूसरे पॉइंट के बारे में। सारी योजनाएं जो हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के तहत धनराशि का प्रावधान कितना किया गया है? तो ये आपका एक हज़ार पचास करोड़ रुपए हो जाता है मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के तहत। निराश्रित विधवाओं को सहायता प्रदान करने के लिए आवंटित धनराशि चार हज़ार बत्तीस करोड़ रुपए हो जाती है। ये भी आपको याद रखना है, इन फिगर से जो है आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। एक हज़ार पचास करोड़ रुपए कन्या सुमंगला के लिए हो जाते हैं, निराश्रित विधवाओं के लिए चार हज़ार बत्तीस करोड़ रुपए हो जाते हैं। और इसके बाद बात करेंगे अगले पॉइंट के बारे में। मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना के तहत आवंटित धनराशि हो जाती है छह सौ करोड़ रुपए, ठीक है। और ये सामान्य बालकों के लिए, जो आपकी सामान्य बालिका वर्ग है उनके लिए हो जाती है। और एक सौ पचास करोड़ रुपए ये ओबीसी बालिकाओं के लिए हो जाता है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। टोटल की बात करेंगे तो ये आपका साढ़े सात सौ करोड़ रुपए हो जाता है, लेकिन अगर इंडिविजुअल की बात करेंगे तो छह सौ करोड़ रुपए सामान्य बालिका वर्ग के लिए और एक सौ पचास करोड़ रुपए ओबीसी बालिका वर्ग के लिए रखे गए हैं। जन्म से दिव्यांग बालिकाओं को पचास हज़ार रुपये बतौर सावधि जमा अट्ठारह वर्ष के लिए ये भी दिए जाएंगे। इसके बाद अधिकतम दो नवजात शिशुओं के पौष्टिक आहार हेतु एक मुश्त भुगतान यानी लड़का पैदा होने पर बीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे और लड़की पैदा होने पर आपको पच्चीस हज़ार रुपये का भी प्रावधान किया गया है, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर हो जाता है हमारा पाँच। उत्तर प्रदेश बजट दो हज़ार तेईस चौबीस के अनुसार सबसे कम राशि किस क्षेत्र से आती है? कब से सबसे कम राशि किस क्षेत्र से आती है, तो ये आपसे पूछा गया है। तो ये हो जाता है सबसे कम आती है आपकी ऋण और अग्रिम वसूली से। ऋण और अग्रिम वसूली से सबसे कम राशि आती है। और बात करेंगे इससे भी बनने वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 की हम बात कर रहे हैं, रुपया आता है 2023-24 में कहाँ से आएगा ये हम देख लेते हैं। और ये जो है रुपया आ जाएगा सबसे पहले, सबसे जो ज़्यादा आ जाता है वो आपका स्वयं का कर या राजस्व कर के रूप में अड़तीस पॉइंट आठ प्रतिशत आ जाता है। इसके बाद ये जो है सभी जो है कर यहाँ दिखाए गए हैं। ऋण और अग्रिम वसूली से सबसे कम यानी जीरो पॉइंट चार प्रतिशत आ जाता है। लोक ऋण की बात करेंगे चौदह पॉइंट छः प्रतिशत आ जाता है। सबसे ज़्यादा दिया गया है और यहाँ जो है सबसे कम दिया गया है। इन दोनों को आपको याद रखना है। सबसे क्वेश्चन में दिया गया है सबसे कम कहाँ से आता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सबसे ज़्यादा कहाँ से आता है तो आप बताएंगे स्वयं का कर या राजस्व कर जो है ये सबसे ज़्यादा यहाँ से आता है। इसके बाद बात करेंगे आपका लोक लेखा शुद्ध लाभ, जो शुद्ध जो लोक लेखा शुद्ध हो जाएगा जीरो पॉइंट आठ आठ प्रतिशत हो जाएगा। केंद्र सरकार से सहायता अनुदान ये आपका चौदह पॉइंट नौ प्रतिशत हो जाता है। केंद्रीय करों में राजस्व का जो राज्य अंश हो जाएगा ये आपका सत्ताईस प्रतिशत हो जाएगा और करेतर राजस्व जो है ये आपका तीन पॉइंट पाँच प्रतिशत हो जाएगा। सबसे ज़्यादा आपको याद रखने वाली बात है, एक तो आपके सबसे कम जो आपकी आ जाती है वो यहाँ से आ जाती है ऋण और अग्रिम वसूली से, और सबसे जो ज़्यादा है ये आप स्वयं का कर राजस्व आ जाता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है और इनसे जो है आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और हमें मोटिवेट करने के लिए एक लाइक भी आप कर सकते हैं। और इस वीडियो की फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे Telegram और WhatsApp चैनल से भी जुड़ सकते हैं, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं। और यहाँ हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर छः के बारे में। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार सर्वाधिक अंश किस क्षेत्र में खर्च होता है? पिछले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कहाँ से जो है आता है, और अब आपसे पूछ लिया गया कहाँ पर जो है खर्च होता है। तो सबसे ज़्यादा जो है कहाँ खर्च होगा ये आपको बताना है। तो सबसे ज़्यादा जो खर्च होगा ये हो जाएगा पूंजीगत परिव्यय पर। तो बात करेंगे इससे भी बनने वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। रुपया जाता है, कहाँ जाता है रुपया? पिछली बार हमने देखा कहाँ से आता है और अब जो है कहाँ जाता है ये हम देखेंगे। तो सर्वाधिक अंश आपसे पूछा गया तो सर्वाधिक अंश आपका आ जाता है ये 21.7 प्रतिशत आ जाता है पूंजीगत परिव्यय से। पूंजीगत परिव्यय से सबसे ज़्यादा आ जाता है। सबसे कम अगर आपसे पूछा जाएगा तो सबसे कम आ जाता है आपका ऋण और अग्रिम कर से, ठीक है। ये सबसे कम और सबसे ज़्यादा वाला आपको बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। ऋण और अग्रिम कर से 1.4 प्रतिशत आ जाता है सबसे कम, पूंजीगत परिव्यय सबसे ज़्यादा हो जाता है। बाकी को भी हम देख लेते हैं। ऋणों का जो प्रतिदान है वो आपका हो जाता है 3.1 प्रतिशत। अन्य राजस्व व्यय जो है ये आपके 13.3 प्रतिशत हो जाते हैं, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहाँ से भी आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ब्याज की बात करेंगे 7.4 प्रतिशत हो जाता है। पेंशन 12.1 प्रतिशत हो जाता है, यहाँ पर जो है खर्च किया जाता है। सहायता अनुदान में खर्च किया जाएगा 9.2 प्रतिशत और सब्सिडी 3.9 प्रतिशत हो जाती है। स्थानीय निकाय को जो सम अनुदेशन देना है वो आपका 3.5 परसेंट हो जाएगा और वेतन सहायता प्राप्त संस्था ये आपकी 11.7 प्रतिशत हो जाती है। और इसके बाद आपके बचते हैं वेतन सरकारी कर्मचारियों को बजट का 12.7 प्रतिशत दिया जाता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। इस तरह से जो है आपके क्वेश्चन, इन्हीं से जो है आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वर्ष 2022 में उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी दर कितने प्रतिशत हो गई है? वर्ष 2022 में उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी दर कितने प्रतिशत हो गई थी, ये आपसे पूछा गया है। तो ये हो जाती है 4.2 प्रतिशत, फोर पॉइंट टू प्रतिशत हो जाती है 2022 में, ठीक है। और 2000 अगर आपको 23 की पढ़नी है बेरोजगारी दर, तो हमने अपने करंट में जो है कई बार क्वेश्चन कराया हुआ है 2023 की बेरोजगारी दर से, ठीक है। और वो लगभग जो है 2.4 प्रतिशत जो है सरकार के द्वारा बताई गई है। बात करते हैं इससे बनने वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में।
वर्ष 2022 में उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी दर 4.2 प्रतिशत हो जाती है। मनरेगा योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश का जो स्थान है देश में प्रथम हो जाता है। यहाँ से भी आपके क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। मनरेगा योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश का स्थान प्रथम हो जाता है देश में। उत्तर प्रदेश पर्यटन नीति 2022 में रोजगार की स्थिति क्या है? तो अगले पाँच वर्षों में बीस हजार रोजगार सृजन का लक्ष्य हो जाता है 2022 में। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 में निर्माण कामगार की मृत्यु, विकलांग सहायता एवं अक्षमता पेंशन योजना तहत निर्माण कामगार अंत्येष्टि सहायता योजना को एकीकृत कर कौन सी योजना बनाई गई थी? कौन सी योजना बनाई गई थी ये आपसे पूछा गया है। तो ये हो जाती है आपकी निर्माण कामगार मृत्यु एवं दिव्यांग सहायता योजना, ये हो जाती है उत्तर प्रदेश के बजट 2023-24 में। ठीक है, ये आपको याद रखना है। बात करेंगे इससे बनने वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। एकीकृत नई योजना निर्माण कामगार मृत्यु दिव्यांगता सहायता योजना हो जाती है। इसमें क्या है, दुर्घटना में मृत्यु होने पर पाँच लाख रुपए जो है ये दिए जाएंगे। पाँच वर्ष तक मासिक किस्त के रूप में ये दिए जाने का प्रावधान हो जाता है। सामान्य मृत्यु पर दो लाख रुपए दिए जाएंगे और ये दो लाख रुपए भी जो हैं आपके दो वर्ष तक मासिक किस्तों के रूप में दिए जाएंगे। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और पूर्ण स्थायी दिव्यांगता पर आपको चार लाख रुपए दिए जाने का प्रावधान इस योजना के अंतर्गत किया गया है। बात करेंगे अगले क्वेश्चन के बारे में। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 में ग्राम पंचायत एवं वार्ड स्तर पर डिजिटल लाइब्रेरी की स्थापना की नई योजना हेतु कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? कितनी राशि का प्रावधान किया गया है उत्तर प्रदेश के बजट 2023-24 में? तो ये हो जाता है 300 करोड़ रुपए। 300 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है ग्राम पंचायत एवं वार्ड स्तर पर डिजिटल लाइब्रेरी की स्थापना के लिए। बात करेंगे इससे भी बनने वाले इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। डिजिटल लाइब्रेरी की स्थापना हेतु 300 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। संस्कृत विद्यालयों की परिसंपत्तियों में सृजन हेतु 100 करोड़ रुपए का प्रावधान हो जाता है। समग्र शिक्षा अभियान हेतु बीस हजार दो सौ पचपन करोड़ रुपए का लक्ष्य रख दिया गया है। इसके बाद बात करेंगे और ये हो जाता है हमारा प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया यानी पीएम श्री योजना के लिए इसके क्रियान्वयन हेतु 510 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। और प्रदेश में उच्च शिक्षा हेतु 19 राज्य विश्वविद्यालय हो जाते हैं, एक मुक्त विश्वविद्यालय, एक डीम्ड विश्वविद्यालय हो जाता है, 30 निजी विश्वविद्यालय हो जाते हैं और एक सौ बहत्तर जो है राजकीय महाविद्यालय हो जाते हैं और 331 सहायता प्राप्त अशासकीय महाविद्यालय हैं। और इसके बाद जो है सात हज़ार तीन सौ बहत्तर स्वपोषित स्ववित्त पोषित महाविद्यालय भी हो जाते हैं। ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। और चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। और इसकी फ्री पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे Telegram और WhatsApp चैनल से भी जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और तब तक के लिए नमस्कार।